मुख्यमंत्री nitish kumar सोमवार यानी आज बिहार के सबसे लंबे एम्स दीघा एलिवेटेड पथ का लोकार्पण करेंगे। इसके साथ ही इस पथ पर वाहनों का आवागमन शुरू हो जाएगा। इसकी जानकारी देते हुए पथ निर्माण मंत्री मंगल पांडेय ने बताया कि इस पथ पर आवागमन शुरू होने से राजधानी वासियों का चिर प्रतीक्षित सपना पूरा होगा। यह राज्य की जनता के लिए नई सरकार का पहला उपहार है। इससे पटना सहित उत्तर बिहार की यात्रा सुगम हो जाएगी। उत्तर बिहार के लोगों को दक्षिण बिहार और एम्स पहुंचने में ज्यादा लंबी दूरी तय नहीं करनी होगी। वहीं बिहार राज्य पथ विकास निगम यानी BSRDC के MD Sanjay Agarwal ने बताया कि यह बिहार का सबसे लंबा एलिवेटेड पथ होगा। उन्होंने बताया कि समारोह का आयोजन खगौल लॉक के पास रखा गया है। इस मौके पर उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद एवं रेणु देवी विशिष्ट अतिथि होंगे। अध्यक्षता पथ निर्माण मंत्री स्वयं करेंगे। सांसद रामकृपाल यादव और विधायक भी मौजूद रहेंगे। उद्घाटन से पूर्व रविवार को प्रमंडलीय आयुक्त सह बिहार राज्य पथ विकास निगम यानी BSRDC के MD Sanjay Agarwal ने इसका निरीक्षण भी किया, तैयारियां भी देखी। कहा कि इस पथ के शुरू होने से जेपी सेतु से परिचालित होने वाले यातायात को उत्तर बिहार जाने और उत्तर बिहार से नौबतपुर, आरा, बिहटा, एम्स और औरंगाबाद जाने में काफी सहूलियत मिलेगी। श्री अग्रवाल ने बताया कि 1289.25 करोड़ रुपए की लागत से निर्मित 12.27 किलोमीटर लंबा यह पथ बिहार का सबसे लंबा एलिवेटेड पथ है। पटना दिल्ली रेल लाइन के ऊपर 106 मीटर लंबा रेलवे ओवरब्रिज इंजीनियरिंग का अनूठा नमूना है।